साथियों जय भीम, मैं हूं paragmahendra और आप देख रहे हैं नेशनलचौपाल। इस वक्त हम लोग बहुजन समाज पार्टी के लखनऊ प्रदेश के कार्यालय में मौजूद है, जहां पर अभी थोड़ी ही देर पहले बहन कुमारी mayawati जी, जो बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने आज मान्यवर कांशीराम साहब के जयंती के उपलक्ष्य पर अभी उन्होंने नमन किया है। तमाम आप मेरे पीछे जो जमावड़ा देख रहे हैं, ये बहुजन समाज पार्टी के नेता कार्यकर्ता है जो कि पूरे देश से यहाँ पर मौजूद रहते हैं। जिस प्रकार पूरे भारत के अंदर में और देखें तो बाबा साहब की मिशन मूवमेंट को जिस पर एक समय के बाद में नाबूद कर दिया गया था, बाबा साहब का चर्चाओं में नाम नहीं आ रहा था। ऐसे में जिन मान्यवर कांशीराम साहब ने बाबा साहब को पुनर्जीवित करने का काम किया, तो बहुजन समाज पार्टी या फिर बाबा साहब को मानने वाले लोग या फिर पूरे, अ, बहुजन मूवमेंट को मानने वाले लोग मान्यवर कांशीराम साहब की जयंती को भी बहुत ही बड़े पैमाने पर मनाते हैं। और इसी में बहुजन समाज पार्टी के नेता, कार्यकर्ता, समर्थक ये मान्यवर कांशीराम साहब के जन्म दिवस को भी बहुत हर्षोल्लास और ऊर्जा के साथ में मनाते हैं। इस वक्त हम लोग बहुजन समाज पार्टी के लखनऊ प्रदेश के कार्यालय में मौजूद है, जहां पर आप मेरे पीछे एक बहुत बड़ा जमावड़ा देख रहे होंगे कि तमाम ये कार्यकर्ता, पदाधिकारी लोग आए हुए हैं। इस मौके पर मान्यवर कांशीराम साहब की जयंती यहाँ पर मनाई जा रही है। पूरे प्रदेश से लोग खासतौर पर यहाँ पर आते हैं और इतना ही नहीं तो पूरे भारत से यहाँ पर आते हैं और मान्यवर कांशीराम साहब के त्याग, तपस्या, बलिदान और उनके संघर्षों को नमन करते हैं। और जिस प्रकार उन्होंने अपना मिशन मूवमेंट और जो आंदोलन चलाया, जिसके बदौलत आज कहीं ना कहीं हम बहुजन महापुरुषों को जान पा रहे हैं, उनके संघर्षों को जान पा रहे हैं, ये कांशीराम साहब के ही बदौलत कहीं ना कहीं है। अगर उन्होंने ये कारवां, ये मूवमेंट अगर आगे नहीं बढ़ाया होता तो आज जो बहुजन समाज पार्टी या फिर हम कहें कि बहुजन मूवमेंट हमको कहने के जो नज़र आती है, ये कदापि नज़र नहीं आती। और मान्यवर कांशीराम साहब ने जिस प्रकार अपना आंदोलन चलाया, 4200 किलोमीटर चलकर, गांव-गांव घूमकर, कन्याकुमारी से लेकर तो कश्मीर तक और पूरा भारत जो उन्होंने भ्रमण किया, जिसके कारण तमाम बहुजन समाज को एकत्रित करने का काम किया, जातियों को जोड़ने का काम किया, जिसका फलस्वरूप हमें मिला कि एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं तो चार चार बार बहुजन समाज पार्टी ने सत्ता में आकर आखिर बता दिया कि हम वही पुरखे हैं, हम उनके ही संतानें हैं जिन्होंने इस देश के अंदर में राज किया। सम्राट अशोक के राज को मान्यवर कांशीराम साहब लाना चाहते थे भारत के अंदर में, उसी प्रकार के राज की संकल्पना वो कर रहे थे और हमेशा अपनी बातों में वो कहते थे कि मुझे सम्राट अशोक जैसा भारत चाहिए, जहाँ पर भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, जहाँ पर भारत एक खुशहाली वाला जीवन जी रहा था। इस देश के अंदर में तमाम जो बहुजन समाज है वो किस प्रकार जन कल्याणकारी जीवन जिए, इसी के साथ साथ उस इस पूरे भारत के अंदर में किस प्रकार समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय प्रस्थापित हो, ये संकल्पना को लेकर, इस विचारधारा को लेकर मान्यवर कांशीराम साहब ने अपने पूरे जीवन में काम किया और उनके ही जयंती के उपलक्ष्य पर बड़े ही पैमाने, बड़े पैमाने पर इन इनकी जयंती को पूरे भारत के अंदर में मनाया जाता है। और इस प्रकार इस नज़रिए से मान्यवर कांशीराम साहब को देखा जाता है कि बाबा साहब के बाद अगर किसी को एक महापुरुष के तौर पर, एक एक वैचारिक तौर पर किसी ने इस मूवमेंट को, बाबा साहब की इस विचारधारा को सही मायने में मंजिल मुकाम तक के अगर किसी ने पहुंचाया होगा तो वो मान्यवर कांशीराम साहब है। ऐसा विश्लेषक विश्लेषकों के, के माध्यम से लगातार ये बातें कही जाती है। या का या अगर बहुजन मूवमेंट को आप अगर पढ़ेंगे तो ज़रूर ये आपको बात समझ में आएगी। तमाम यहाँ पर जो लोग पदाधिकारी आए हुए हैं, ये मान्यवर कांशीराम साहब की मूर्ति को, तस्वीरों को नमन कर रहे हैं। उनकी मूर्ति तस्वीरों को नमन नहीं किया जा रहा है तो उनके संघर्षों को और उनकी विचारधारा को नमन किया जा रहा है। जिस प्रकार वो चाहते थे इस देश के अंदर में बाबा साहब की जो विचारधारा है, बाबा साहब की जो मूवमेंट है, वे सफल हो और सफल होने के लिए हमें अपनी जान की कुर्बानी भले क्यों ना देना पड़े तो वो भी आपको एक समय के अंदर में देनी पड़ेगी। और इसीलिए उन्होंने अपने जीवन के अंदर में जिस प्रकार जो संकल्प लिए कि बाबा साहब के विचारधारा को, बाबा साहब के मूवमेंट को पूरा करना ये मेरे जीवन का एकमात्र उद्देश्य होगा। और इसी के साथ साथ उन्होंने तमाम तरीके के जो निर्णय लिए अपने जीवन के अंदर में, मैं कभी शादी नहीं करूंगा, मैं सांसारिक जीवन नहीं बनाऊंगा, मैं कभी धन संचय नहीं करूंगा, संपत्ति नहीं बनाऊंगा और बाबा साहब का मूवमेंट ही ये मेरा जीवन का एकमात्र उद्देश्य है, इसे ही सफल करना ही मेरा जीवन का एकमात्र उद्देश्य है। ये तमाम तरीके की चीज़ें उन्होंने अपने जीवन के अंदर में रखी, जिसके कारण आज जो बहुजन समाज है, जितना भी संघर्षों के बदौलत, उनके जो त्याग तपस्या बलिदान के बदौलत जो जीवन जी पा रहा है, उनके मूवमेंट के बदौलत कहने के हम कहेंगे। साथियों, हम यहाँ पर सीधी बातचीत कर रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको बता रहे हैं। मनुवादी मीडिया इन तमाम चीज़ों को आपको कदापि नहीं बताएगा। नेशनल चौपाल से ऐसा आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। क्या सोच रख रहे हैं इस पूरे वीडियो को लेकर, क्या आप मानते हैं मान्यवर कांशीराम साहब की जयंती को किस प्रकार आप अपने गांव कस्बों और अपने इलाकों के अंदर मना रहे हैं? कमेंट बॉक्स में आपकी प्रतिक्रिया जरूर बताएं। बने रहे नेशनल चौपाल के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।